Hello friends, welcome back. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है Jkssb के एस्पिरेंट के लिए। आज की वीडियो में बात करने वाले हैं jkssb की जो न्यू सिलेक्शन लिस्ट आउट हुई है, किसकी रहने वाली है, किसकी रिकमेंडेशन आई है, क्या पूरा jkssb की जो न्यू सिलेक्शन लिस्ट है कौन से डिपार्टमेंट ने निकाली हुई है और कौन से कैंडिडेट के उसमें नेम आए हैं, पूरा का पूरा इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। jkssb का जो भी कंप्लीट सिलेक्शन प्रोसेस है वो किसके रिगार्डिंग जहाँ पे jkssb ने रिलीज़ किया हुआ है, और उसके बाद बात करेंगे jkssb के जो अपकमिंग exam है जैसे एफ डबल ए का, उसके बाद बात करें बी एल डब्ल्यू का, और जो वेरियस exam आपके जे ई के आने वाले हैं, तो उन सब के लिए आपने अच्छे से जो प्रेपरेशन है आपने पहले भी उसकी करी हुई है, अब सिर्फ आपने उसकी रिवीजन है जो वो करनी है। पहले जो due to incompetency of the authorities की वजह से जहाँ पे पेपर को दोबारा से कैंसिल कर दिया गया था, जिसका exam अब दोबारा होने जा रहा है jkssb दोबारा इन द अपकमिंग मंथ, यानी कि जो मार्च के लास्ट वीक में हो जाएगा और अप्रैल के फर्स्ट वीक में आपके exam जो कंडक्ट होने वाले हैं जेई का, एफ डबल ए का, उसके बाद बी एल डब्ल्यू का, ये सब exam आपके jkssb के द्वारा कंडक्ट कराए जाएंगे। ठीक है, तो अब चलिए स्टार्ट करते हैं, जो न्यू लिस्ट आई हुई है उसे चेक करते हैं। तो चैनल से फर्स्ट टाइम जुड़े हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, आने वाले jobs update, educational update and exam update सारे टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस इंपॉर्टेंट वीडियो को। तो let's start this important video part. तो जे आ जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन jkssb का। तो सिलेक्ट लिस्ट है कौन सी पोस्ट के लिए, जूनियर इंजीनियर जेई सिविल, किसमें, पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट में, यानी कि pwd में। जो एडवर्टाइजमेंट नंबर 5 था 2020 का, उसमें आइटम नंबर 130 थी और इन कैंडिडेट्स की जो लिस्ट थी उसे विदहेल्ड कर दिया गया था, उसमें रिकमेंडेशन आ गई थी। और जो आपका लेटर नंबर 3/8/2022 का था, उसी के अकॉर्डिंग जो सिलेक्शन लिस्ट थी कैंडिडेट की for the post of junior engineer in PW department division cadre Kashmir के लिए नंबर 5 था जो नोटिफिकेशन का 2020 का, आइटम नंबर 130 थी। और इसमें जो सिलेक्टीज थे उनमें से रिकमेंडेशन थी एक कैंडिडेट की जिनका नाम था मुर्तज़ा मंजूर। ठीक है, क्या नाम था, मुर्तज़ा मंजूर, जिनका सीरियल नंबर था 15 आरबीए में, उन्हें कैप्ट किया गया था विदहेल्ड। कुछ उनकी क्लैरिफिकेशन थी उनके डॉक्यूमेंट्स को लेके, लेकिन जब उसमें बोर्ड मीटिंग बैठी 218वीं, उन्होंने इन कैंडिडेट की जो विदहेल्ड रिकमेंडेशन थी वो कैंसिल कर दी, यानी कि रिलीज़ कर दी। उसके बाद जो भी डिसीजन बनाया गया कमेटी द्वारा, उसमें क्या हुआ, जो मिस्टर मुर्तज़ा मंजूर थे उन्हें रिलीज़ कर दिया गया, रिकमेंडेशन उनकी जो थी उसे रिलीज़ कर दिया गया। और जो सीरियल नंबर 15 था आरबीए का, उनका 130 जो क्या थी एडवर्टाइजमेंट नंबर थी, यानी कि आइटम नंबर था, एडवर्टाइज एडवर्टाइजमेंट नंबर पाँच था 2020 का, जूनियर असिस्ट जूनियर इंजीनियर की पोस्ट के लिए pwd में डिपार्टमेंट जो था pwd था और डिवीज़न कैडरे इनका कश्मीर था, जो इनको जहाँ पे क्लैरिफाई कर दिया गया है। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो इसमें सिक्योरिटी नहीं रखी गई बोर्ड द्वारा, उसकी जो कैटेगरी डिग्री सर्टिफिकेट था वो एडवर्टाइज किया गया था जब, उसी के रिगार्डिंग इसको विदहेल्ड किया गया था। तो विदहेल्ड के बाद इसको जो jkssb की नोटिफिकेशन थी उसने जहाँ पे इसको रिलीज़ कर दिया गया है। अब 21 डेज़ के अंदर अंदर इनको जो ज्वाइन है वो करना होगा अपने रिस्पेक्टिव डिपार्टमेंट में, रिस्पेक्टिव कैडर में इनको जल्दी से जो ज्वाइन करना होगा। तो ये इनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट और गुड न्यूज़ है, यानी कि जो इनकी रिकमेंडेशन रिलीज़ कर दी गई है बाय the jkssb, यानी कि जो कौन है जहाँ पे मंजूर जी, उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है। तो आप इस वीडियो में अपनी जो भी सिलेक्शन लिस्ट है चेक कर सकते हो। अगर इसके रिगार्डिंग कोई डाउट होगा तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए। तो आज के इस वीडियो पार्ट में बस इतना ही।